मैं आपको ये बता रहा था कि अगर आपको एमसीक्यूज आएगा ना तो आपको ये ये वाले बड़े बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपको ये वाला एमसीक्यूज पूछा जाएगा जो अभी मैं आपको बताने लगा हूँ। इसमें आपने देखना है कि कौन सी डिजीज में आपको Diarrhea किस तरह मिलता है, ठीक है, कौन सी डिजीज में आपको Diarrhea किस तरह का मिलता है, ठीक है। तो Diarrhea आपको किस तरह का मिलेगा, यार ये पेंसिल पता नहीं क्यों नहीं सही चल रही। जो Diarrhea होगा, Diarrhea आपको किस तरह का मिलेगा, तो आपने बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है, जो अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है इसमें आपको ब्लडी Diarrhea मिलता है। इसमें जो आ, ब्ल, आ, क्या होता है, ब्लडी Diarrhea, इसमें क्या होता है, ब्लडी Diarrhea होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, ब्लडी Diarrhea। और जो आपका दूसरा है क्रोहन डिजीज, इसमें कौन सा Diarrhea होता है, इसमें आपका होता है नॉन ब्लडी Diarrhea। Diarrhea तो होगा, Diarrhea दोनों में होगा, लेकिन इसमें क्या होगा, नॉन ब्लडी Diarrhea। एक में ब्लड आएगा और एक में ब्लड नहीं आएगा। ब्लड किसमें नहीं आएगा, आपके क्रोहन डिजीज में। क्रोहन डिजीज में कोई ब्लड नहीं आएगा, लेकिन जो आपका अल्सरेटिव कोलाइटिस है इसमें ब्लडी Diarrhea होगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और ये नहीं भूलनी आपने। उसके बाद उसने लिखा हुआ है कि इसमें क्या होगा, ये जो ब्लडी Diarrhea होगा ये नॉकचर्नल होगा, मतलब रात को होगा, ठीक है, नॉकचर्नल होगा, या फिर इसमें क्या होगा, इसमें पेन होगी, ठीक है, पेन एंड नॉकचर्नल होगा। तो ये आपने चीज याद रखनी है, मे और मे not be, मे, मे और मे not be bloody. देखिए जो क्रोहन डिजीज है, मुझे पता है बुक वाले ने ये लिखा हुआ है मे और मे not be, लेकिन आपने याद यही रखना है कि जो क्रोहन डिजीज है, क्रोहन डिजीज में आपको ब्लडी Diarrhea नहीं मिलता, नहीं मिलता। ये एमसीक्यूज है इसलिए बता रहा हूँ आपको। क्रोहन डिजीज में ब्लडी Diarrhea नहीं मिलता, लेकिन जो आपका अल्सरेटिव कोलाइटिस है इसमें आपको ब्लडी Diarrhea मिलता है, ठीक है, ब्लडी Diarrhea मिलता है। ये एमसीक्यूज है इसलिए आपने इसको याद रखना है। और बाकी इसमें Diarrhea भी हो गया। उसके बाद आप कहते हैं कि यार अच्छा, अब ये तो हमें इंटेस्टाइन में हमने सारी पढ़ ली कि इंटेस्टाइन में क्या क्या मसले आते हैं। अब हम बात करते हैं Extraintestinal की, ठीक है, कि आपको Extraintestinal क्या क्या मसले आएंगे, ठीक है, extra extra intestinal extra intestinal मसाइल क्या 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 सामना करना पड़ेगा, ठीक है। तो Extraintestinal, इसको जरा ध्यान से सुन लेना, ये काफी मुश्किल मुश्किल टर्म्स लिखी हुई हैं, जिसको अपनी बुक पे नोट भी कर लेना। देखो सबसे पहले Extraintestinal में हम क्रोहन डिजीज की बात कर लेते हैं। जो क्रोहन डिजीज होगा, ठीक है, जो क्रोहन डिजीज का मरीज होगा, इसमें क्या होगा, इसमें सबसे पहले तो आपको क्या मिलेगा, रैश मिलेंगे, ठीक है। उसकी स्किन पे जो क्रोहन डिजीज का मरीज होगा ये मोस्टली यंग मरीज होता है, ठीक है, ये नौजवान होता है। तो रैश में जो इस, जो इसकी स्किन पे ना आपको बड़े रैशेस मिलेंगे, आपको स्किन पे क्या मिलेंगे, बड़े रैशेस मिलेंगे। अब सबसे पहला, पहले उसने एक टर्म लिखी है, that is your pyoderma, pyoderma eryth, pyoderma, pyoderma gangrenosum, pyoderma gangrenosum. अच्छा, इसमें इसका ना आप इंटरनेट से तस्वीर भी देख सकते हैं, गैंग्रीनोसम। इसमें ना होता क्या है, जो पायोडर्मा गैंग्रीनोसम है ना, आपने स्किन का जितना डरावना, कभी बहुत ज्यादा डरावना कोई जख्म देखा होगा ना स्किन का, तो उसको हम आ, मतलब उस उस तरह का ये होता है पायोडर्मा गैंग्रीनोसम। मतलब कि जो हमारी स्किन की जो हमारे लिम्स होते हैं, जो हमारे हाथ पांव होते हैं, इसके ऊपर अगर बहुत एक आ, गैंग्रीन टाइप, गैंग्रीन बड़ा डरावना होता है, अगर आपने कभी देखा हो किसी पेशेंट का गैंग्रीन तो बड़ा डरावना होता है। तो ये ना कि बड़ा डरावना सा आपका जख्म होता है स्किन के ऊपर, इसको हम कहते हैं पायोडर्मा गैंग्रीनोसम। इसको आप उसके इंटरनेट से इसकी तस्वीर भी देख सकते हैं। उसके बाद आपकी है जी अरिथमा नोडोसम। अरिथमा नोडोसम के बारे में याद रखें, अरिथमा नोडोसम क्या होता है, एक आ, समझ लें कि एक ना रेड कलर का रेड कलर का उभार सा होता है हमारी स्किन पे, हमारी स्किन पे एक लाल कलर का एक उभार सा बन जाए तो इसको हम कहते हैं अरिथमा नोडोसम। इसको हम क्या कहते हैं, अरिथमा नोडोसम। तो जो आपका क्रोहन डिजीज का मरीज होगा उसमें अरिथमा नोडोसम भी होगा और पायोडर्मा गैंग्रीनोसम भी होगा। और ये तो हो गई उसकी स्किन पे। स्किन पे क्या क्या मसला आएगा, ये एमसीक्यूज है सारे उसके। अगर आपने USMLE करना है ना तो ये सारे एक एक करके सारे एमसीक्यूज हैं। आपसे एक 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 एमसीक्यूज में ये पूछा जाएगा कि स्किन पे क्या आएगा, उसके बाद वो पूछेंगे कि उस पे आईज पे क्या इफेक्ट होगा। जो आपका क्रोहन डिजीज है ये आईज पे क्या इफेक्ट करती हैं, तो ये आईज की करवाती हैं इन्फ्लेमेशन, ठीक है, आईज की इन्फ्लेमेशन कराती है, मतलब कि आपको क्या होगा, यूवीआइटिस, ठीक है, आपको क्या होगा, यूवीआइटिस होगा या एपिसेक्लराइटिस, ठीक है, एपिसेक उसमें जो स्क्लेरा होगा उसकी इन्फ्लेमेशन हो जाएगी, या फिर आपकी आपको क्या हो जाएगा, यूवीआइटिस। इसके आप पिक्चर्स अगर आप इंटरनेट से देख लेंगे तो आपके लिए ज्यादा आसान हो जाएगा समझना। उसके बाद आपको और क्या होगा, इसमें ओरल मैनिफेस्टेशन क्या होती हैं, जो आपकी क्रोहन डिजीज है इसमें ओरल मैनिफेस्टेशन क्या होंगी। इसमें NLE का मुझे नहीं पता, NLE मैंने देखा नहीं है कोई एमसीक्यू इस तरह का, लेकिन ये उसमें जो आपका है ना USMLE का क्यू बैंक, उसके ये सारे क्वेश्चंस हैं। उसमें एक क्वेश्चन में उसने पूछा हुआ है कि रैश स्किन पे क्या इफेक्ट आता है, उस एक में पूछा हुआ है आई पे क्या इफेक्ट आता है, और एक पे पूछा हुआ है ओरल पे क्या इफेक्ट आता है। तो ये मुंह का जख्म, वो मुंह के छाले करवा देता है। और मुंह के छालों को हम क्या कहते हैं, मैंने आपको पहले लेक्चर में पढ़ाया था, मुंह के छालों को हम कहते हैं एफ्थस अल्सर। मुंह के छालों को हम क्या कहते हैं, एफ्थस अल्सर, ठीक है, मुंह के छालों को हम कहते हैं एफ्थस अल्सर। तो क्रोहन डिजीज में क्या होता है, आपको पायोडर्मा गैंग्रीनोसम होता है, अरिथमा नोडोसम होता है, उसके अलावा यूवीआइटिस होता है, उसके अलावा एफ्थस अल्सर होता है, या फिर आपको आर्थराइटिस हो सकता है। आपको क्या हो सकता है, आर्थराइटिस, मतलब कि जो आपकी जॉइंट्स हैं उनकी इन्फ्लेमेशन हो सकती है, जॉइंट्स की इन्फ्लेमेशन हो सकती है, उसके अलावा एफ्थस अल्सर हो सकता है, यूवीआइटिस हो सकता है, आपको स्किन के मसले आ सकते हैं, स्किन में गैंग्रीनोसम हो सकता है, बड़ा ये ड्रोना सा एक जख्म होता है। उसके बाद आपको अरिथमा नोडोसम हो सकता है, एक लाल कलर का उभार सा हो सकता है, और उसको हम कहते हैं अरिथमा नोडोसम कहते हैं। उसके बाद आप कहते हैं कि यार अच्छा ये तो हो गया उसका क्रोहन डिजीज का, लेकिन जो आपका अल्लाह भला करे वो है अल्सरेटिव कोलाइटिस। अल्सरेटिव कोलाइटिस में भी सेम यही चीजें हैं, ठीक है। अल्सरेटिव कोलाइटिस का भी क्या है, सेम यही सारा कुछ है जो इन इसमें नजर आ रही है आपको, उसमें अल्सरेटिव कोलाइटिस में भी आपको सेम यही चीजें नजर आएंगी, लेकिन डिफरेंस कहाँ पे है देखो। अब आपका जरा मैं कॉन्सेप्ट चेक करता हूँ ना, मुझे बताएं जरा, जो क्रोहन डिजीज है, क्रोहन डिजीज में आपको किडनी स्टोन क्यों हो जाते हैं? क्रोहन डिजीज में आपको किडनी स्टोन क्यों हो जाते हैं? क्रोहन डिजीज में आपको किडनी स्टोन क्यों हो जाते हैं? यार ये पेंसिल ही आज सही नहीं चल रही।
यस, डॉक्टर निमरा जफर सही बता रही हैं और माशाल्लाह डॉक्टर काशिफ भी सही बता रहे हैं। देखिए मैं आपको ना शॉर्ट करके बता देता हूँ। जो क्रोहन डिजीज होती है, क्या हो गया पेंसिल को, क्रोहन डिजीज, ठीक है, क्रोहन डिजीज, जो क्रोहन डिजीज होती है इसमें क्या होती है, मैल अब्जॉर्प्शन होती है। इसमें क्या होती है, मैल अब्जॉर्प्शन, मतलब कि जो आपकी फैट है ना, फैट फैट अब्जॉर्ब नहीं हो पाती, ठीक है, malabsorption of fat, fat की अब्जॉर्प्शन नहीं होती। और हम, मैंने आपको ये हजार दफा पढ़ा चुका हूँ, इसलिए मैं अब जल्दी से बताऊंगा। इसमें चूंकि आपको फैट अब्जॉर्ब नहीं होती तो क्या होता है, आपका जो कैल्शियम है, कैल्शियम फैट अब्जॉर्ब नहीं होती तो फैट आपकी इंटेस्टाइन के अंदर ही रहती है। तो जो कैल्शियम होता है ना, कैल्शियम, कैल्शियम फैट के साथ बाइंड कर जाता है। कैल्शियम क्या करता है, फैट के साथ बाइंड कर जाता है। अब आपका रह गया अकेला पीछे ऑक्सलेट, ठीक है, पीछे क्या रह गया आपका, ऑक्सलेट्स अकेला रह जाता है। तो हमने पढ़ा था कि जब ऑक्सलेट अकेला रह जाता है तो ऑक्सलेट की अब्जॉर्प्शन ज्यादा हो जाती है। ऑक्सलेट की अब्जॉर्प्शन क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। तो ऑक्सलेट की अब्जॉर्प्शन ज्यादा होने की वजह से ज्यादा ऑक्सलेट हमारे ब्लड में जाएगा और कैल्शियम ऑक्सलेट होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो जो क्रोहन डिजीज है इसमें आपको कैल्शियम ऑक्सलेट होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। इसका रीजन क्या है, क्योंकि इसमें फैट अब्जॉर्ब नहीं होती। जब फैट अब्जॉर्ब नहीं होती तो क्या होता है, हमारा कैल्शियम फैट के साथ बाइंड कर जाता है और जिससे क्या होता है, हमारे जो ऑक्सलेट है उसकी अब्जॉर्प्शन ज्यादा हो जाती है और हमें किडनी स्टोन हो जाते हैं। तो किडनी स्टोन या फिर आपको गाल स्टोन भी हो सकते हैं। चले किडनी स्टोन तो आपने बता दिया, अब मुझे ये भी बता दे जो इसमें गाल स्टोन के चांसेस क्यों ज्यादा हो जाते हैं। ये मैंने आपको बताया था वैसे, जो क्रोहन डिजीज है इसमें गाल स्टोन होने के चांसेस ज्यादा क्यों होते हैं? शाबाश, जल्दी बताएं बताएं बताएं, शाबाश जी। डॉक्टर बहजाद माशाल्लाह सही बता रहे हैं, लेकिन एक ही लफ्ज में बताने की कोशिश की है, तो जरा इसको एलेबोरेट करें कि आप क्या कहना चाह रहे हैं बाइल के बारे में। चलिए मैं आपको हिंट बता देता हूँ कि इसमें बाइल का चक्कर है, कि बाइल का मसला है, लेकिन क्या मसला है बाइल में, क्या मसला है? फैट नहीं होगा तो सीसी के नहीं एक्सक्रीट होगा, नहीं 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 नहीं, ये नहीं है, ये आप कह सकते हैं, मतलब अगर फैट नहीं है आ, लेकिन आपकी इंटेस्टाइन में तो फैट अवेलेबल है ना, तो इसमें सीसीके का इतना रोल नहीं है, रोल आपके सामने है बाइल में। डॉक्टर बहजाद बाइल स्टोर क्या कहना चाह रहे हैं आप, बताएं जरा। चले मैं आपको बताता हूं, देखें सुन लें। मैंने कहा था कि जो आपके बाइल साल्ट्स होते हैं, ठीक है, जो आपके क्या होते हैं बाइल साल्ट्स, ठीक है, बाइल साल्ट्स या फिर बाकी सारी चीजें, जो बाइल साल्ट्स हैं या बाकी सारी चीजें हैं, वो क्या करती हैं, बाइल साल्ट्स आपके अब्जॉर्ब होते हैं, रीअब्जॉर्ब होते हैं। कहाँ पे रीअब्जॉर्ब होते हैं? आपके टर्मिनल इलियम में, ठीक है, आपके कहाँ पे होते हैं? टर्मिनल इलियम में, ठीक है। टर्मिनल इलियम में मतलब जो आपका बाइल है, बाइल आपका जब यूज हो जाता है तो बाइल आपका दोबारा रीअब्जॉर्ब होता है, कहाँ पे? टर्मिनल इलियम में। अब जो क्रोहन डिजीज है, क्रोहन डिजीज मोस्ट कॉमनली किसको इफेक्ट करती है? हमारे टर्मिनल इलियम को ही खराब करती है। अब क्या होगा, एक बंदा है क्रोहन डिजीज का और उसका टर्मिनल इलियम खराब हो गया है, ठीक है, उसका टर्मिनल इलियम क्रोहन की डिजीज की वजह से खराब हो गया है, तो आपने मुझे पहले तो ये बताया ना कि उसमें बाइल ज्यादा होगा या बाइल की कमी हो जाएगी, ओवरऑल बाइल की कमी हो जाएगी या बाइल ज्यादा हो जाएगा? ये यूवर्ल्ड का क्वेश्चन भी है इसके ऊपर। बाइल ज्यादा कैसे हो जाएगा? बाइल की कमी हो जाएगी, ठीक है, बाइल will be less, ठीक है, जो बाइल होगा बाइल उसमें कम हो जाएगा, ठीक है, बाइल क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। अब जब बाइल कम होता है ना तो आपने ये चीज याद रखनी है कि जब बाइल कम होगा तो जो गाल ब्लैडर है उसकी कॉन्ट्रैक्शन कम होगी। जब गाल ब्लैडर की कॉन्ट्रैक्शन कम होगी तो उसमें क्या हो जाएगी, प्रेसिपिटेशन हो जाएगी। जो हमारा बाइल है वो वहां पे प्रेसिपिटेट कर जाएगा, ठीक है। मैं आपको ना इसके डायग्राम भी सेंड करूंगा, एक डायग्राम है ये बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया हुआ है। तो इस, इसकी क्या हो जाएगी, प्रेसिपिटेशन हो जाएगी। जो बाइल होगा उसकी उसमें गाल ब्लैडर के अंदर प्रेसिपिटेशन हो जाएगी, वो वहां पे जमना शुरू हो जाएगा। तो इस वजह से आपको गाल स्टोन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। और इसका एक और वो सीसी के वाला रीजन भी है कि जो कोलिसिस्टोकाइनिन है वो कम रिलीज होगा और उसका भी ये रीजन है, लेकिन इसमें मोस्ट कॉमन यही है कि टर्मिनल इलियम खराब होने की वजह से प्रेसिपिटेशन हो रही है आपके गाल ब्लैडर में, और उससे क्या होगा, आपको गाल स्टोन हो जाएंगे, आपको पित्ते की पथरी हो जाएगी, ठीक है। तो जो क्रोहन डिजीज है इसमें गाल स्टोन होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। अच्छा, उसके बाद गाल स्टोन भी हो गया। उसके बाद उसने लिखा हुआ है एक ना, उसने एंटीबॉडी का नाम लिखा हुआ है, उस एंटीबॉडी का नाम है जी एंटी एंटी स्कैरोमाइसिस, एंटी स्कैरोमाइसिस। इस एंटीबॉडी का सिर्फ आपने नाम को रट्टा ही मारना है, anti Saccharomyces, anti Saccharomyces, anti Saccharomyces cerevisiae, anti Saccharomyces cerevisiae, ठीक है, सर्विजिए। तो एंटी स्कैरोमाइसिस सर्विजिए ये एंटीबॉडी है, और ये क्रोहन डिजीज में आपको क्या मिलेगी, ये पॉजिटिव मिलेगी। क्रोहन डिजीज में आपको ये एंटीबॉडी क्या मिलेगी, पॉजिटिव मिलेगी। इसको आपने सिर्फ रट्टा ही मारना है, ये एक एंटीबॉडी का नाम है। लेकिन जो आपकी अल्लाह भला करे वो है, होता है जो अल्सरेटिव कोलाइटिस, जो अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है इसमें एक डिजीज होती है जिसको हम कहते हैं primary sclerosing, primary sclerosing, primary sclerosing cholangitis. ये मैं समझाता हूँ ये क्या होती है, पहले हम ये टॉपिक पढ़ लें फिर मैं आपको ये डिजीज पढ़ाता हूँ, ठीक है। प्राइमरी स्क्लेरोजिंग कोलेंजाइटिस और इसकी एसोसिएशन किसके साथ है, आपका एमपीओ, ठीक है, एमपीओ एन का, ठीक है, ये ना एंटीबॉडीज होती हैं तो इसको आपने रटा ही मारना है। They are MPO ANCA positive and P ANCA positive, ठीक है। तो इसको आपने सिर्फ रट्टा मारना है, ये एंटीबॉडीज होती हैं आपकी स्पेसिफिक, तो इसको आपने रट्टा मारना है कि अल्सरेटिव कोलाइटिस की जो एसोसिएशन है वो किसके साथ है, that is your MPO ANCA and P ANCA, ठीक है, एमपीओ एनका एंड पी एनका के साथ इसकी क्या होगी, एसोसिएशन होगी। और इसमें एक डिजीज होती है जिसको हम कहते हैं प्राइमरी स्क्लेरोजिंग कोलेंजाइटिस। इसको जरा हम समझ लेते हैं ये क्या होता है। देखो मैं ना आपको एक स्कीमेटिक डायग्राम बनाता हूँ, इसको अगर आप बना सकते हो बुक पे तो बना लो। देखो फर्ज करो ये क्या है, आपका लिवर है, ठीक है, ये आपका क्या है, लिवर है। मैं मैंने आपको वैसे ये एनाटॉमी में पढ़ाया भी था। ये क्या है, आपका लिवर है। और लिवर के कितने लोब होते हैं, लेफ्ट और राइट लोब, ठीक है। ये क्या है, लेफ्ट लोब है, और ये क्या है, आपका राइट लोब है। अब होता क्या है कि जो आपका लेफ्ट लोब है इससे एक आपकी डक्ट निकलती है जो कि बाइल को लेके आती है, और उसको हम कहते हैं left bile duct, left hepatic duct, left hepatic duct. और जो आपका राइट लोब है इससे एक डक्ट निकलती है और वो बाइल को लेके आती है राइट लोब से, उसको हम कहते हैं right hepatic duct, right hepatic duct, right hepatic duct और लेफ्ट हिपैटिक डक्ट। अब ये जो राइट और लेफ्ट हिपैटिक डक्ट हैं ये क्या करते हैं, ये आपस में मिलते हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, ये आपस में मिलते हैं और ये क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं हिपैटिक डक्ट। ये क्या बनाते हैं, हिपैटिक डक्ट, इसको हम कहते हैं हिपैटिक डक्ट, ऐसे ही था ना, हिपैटिक डक्ट। और आपका क्या आता है, फर्ज करो ये आपका है गाल ब्लैडर, ठीक है। <coughs> तो गाल ब्लैडर से, गाल ब्लैडर से आपकी एक आ रही होती है डक्ट, और उस डक्ट को हम क्या कहते हैं, उस जब वो डक्ट आपकी इस हिपैटिक डक्ट के साथ मिलती है तो जो आपकी मेन डक्ट बाद में बनती है, ठीक है। देखें दोबारा सुने, आपका लिवर है, ठीक है, ये क्या है, लिवर है। लिवर से क्या निकली, लिवर से दो डक्ट्स निकली, एक को हम कहते हैं राइट हिपैटिक डक्ट और एक को हम कहते हैं लेफ्ट हिपैटिक डक्ट। अब ये जो दो, दोनों हिपैटिक डक्ट्स हैं, जब ये मिलती हैं तो ये बनाती हैं हिपैटिक डक्ट। ये दोनों क्या बनाती हैं, हिपैटिक डक्ट। जो हिपैटिक डक्ट है, जब ये उस गाल ब्लैडर की डक्ट से मिलती है, जब ये गाल ब्लैडर की डक्ट से मिलती है तो इसको हम कहते हैं कॉमन हिपैटिक डक्ट। इसको हम क्या कहते हैं, कॉमन हिपैटिक डक्ट। ये एक एनाटॉमी और ये आपको आनी चाहिए। इसको हम कहते हैं कॉमन हिपैटिक डक्ट कहते हैं, कॉमन हिपैटिक डक्ट कहते हैं। अब होता क्या है, जो प्राइमरी सेक्लोरोजिंग कोलेंजाइटिस होता है, अगर हो जाए इन्फ्लेमेशन, इस जो ये जो हिपैटिक डक्ट है, ठीक है, ये जो आपकी हिपैटिक डक्ट है, ये जो मैंने हाईलाइट किया है, ये सारा क्या हो गई है, इन्फ्लेमेशन हो गई है। जो आपकी हिपैटिक डक्ट है इसकी हो गई है इन्फ्लेमेशन। तो अगर हिपैटिक डक्ट की इन्फ्लेमेशन हो जाए तो इसको हम कहते हैं प्राइमरी सेक्लोरोजिंग कोलेंजाइटिस। <coughs> इसकी क्या हो जाए, इन्फ्लेमेशन हो जाए, इसकी क्या हो जाए, इन्फ्लेमेशन हो जाए और इसकी सेक्लोरोसिस हो जाए, मतलब फिब्रोसिस हो जाए, लिख लें, इसकी अगर हो जाए फिब्रोसिस, ठीक है, इसकी हो जाए फिब्रोसिस, इस यहाँ पे फिब्रस स्कार्स बन जाए, यहाँ पर इसकी सेक्लोरोसिस हो जाए, तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं primary sclerosing cholangitis, primary sclerosing cholangitis, primary sclerosing cholangitis कहते हैं। तो जो आपका अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है, इसमें आपको प्राइमरी स्क्लेरोजिंग कोलेंजाइटिस मिलती है, ठीक है, प्राइमरी प्राइमरी स्क्लेरोजिंग कोलेंजाइटिस मिलती है। जो आपकी हिपैटिक डक्ट है इसकी इन्फ्लेमेशन हो जाती है, जो हिपैटिक डक्ट है इसकी क्या हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है। अब मुझे शाबाश पहले तो ये बताए ना कि जितना अभी हमने पढ़ा क्रोहन डिजीज और अल्सरेटिव कोलाइटिस, यहां तक समझ आ गया, फिर मैं आपको Treatment कराता हूँ इसका। जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, मुझसे ज्यादा बोला नहीं जा रहा, बड़ी मुश्किल से आगे पढ़ाया। चलें जी, तकरीबन सबको समझ आ रही है अच्छे से। अच्छा, हम आग प्राइमरी वाला रिपीट कर दें। देखें, प्राइमरी स्क्लेरोजिंग कोलेंजाइटिस में मैंने यही बताया कि आपकी जो डक्ट होती है हिपैटिक डक्ट, ठीक है, जो आपकी हिपैटिक डक्ट होती है, राइट हिपैटिक डक्ट और लेफ्ट हिपैटिक डक्ट, ये दोनों मिलती है और एक डक्ट बनाती है, उसको हम कहते हैं हिपैटिक डक्ट। हिपैटिक डक्ट की अगर फिब्रोसिस हो जाए, मतलब उसकी इन्फ्लेमेशन हो गई है, फिब्रोसिस हो गई है, स्क्लेरोजिंग हो गई है, तो इसको हम कहते हैं primary sclerosing cholangitis, primary sclerosing cholangitis कहते हैं। चलें जी, बाकी सबको बाइल डक्ट की इन्फ्लेमेशन नहीं होती है, बाइल बाइल डक्ट तो आगे बनती है ना। देखिए ये हिपैटिक डक्ट है जो आपकी लिवर से निकल रही है, इसको हिपैटिक डक्ट कहते हैं। बाइल डक्ट तो आगे जाके बनती है ना, कॉमन बाइल डक्ट, ठीक है, कॉमन बाइल डक्ट बाद में जाके बनती है, हिपैटिक की नहीं होती, I think hepatic की नहीं होती, तो हिपैटिक हिपैटिक ही कह रहा हूं ना कि हिपैटिक की इन्फ्लेमेशन हो रही है। आप क्या कह रही हैं?
चलें इसको हम देखते हैं बाद में। ये आगे ना डिजीज भी है, इसका पूरा एक टॉपिक है, तो इसको हम पढ़ेंगे भी कि इस टॉपिक में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो आ, आगे ये इसका पूरा टॉपिक है, इसको हम तब भी क्लियर कर लेंगे। अच्छा खैर हम आगे चलते हैं। अब ये इसमें आपको जो एंटीबॉडीज मिलेंगी वो कौन सी मिलेंगी, एंटी एंटी स्कैरोमाइसिस सर्विजिया मिलेंगे, ठीक है, एंटी स्कैरोमाइसिस सर्विजिया मिलेंगे। और अब हम बात करते हैं इसके Treatment की, ठीक है, कि मतलब जो आपका Treatment है आप दोनों का Treatment कैसे करोगे, ठीक है। तो जो आपका क्रोहन डिजीज है, क्रोहन डिजीज में आपको क्या दोगे, आप उसको दोगे ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड क्या करेंगे, उसकी इम्यूनोसप्रेशन करेंगे, ठीक है, ग्लूको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, ठीक है। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स में क्या होगी, उसकी इम्यूनोसप्रेशन होगी, मतलब कि उसकी आ, हम उसको स्टीरॉइड्स देंगे। उसके अलावा हम उसको क्या दे सकते हैं, हम उसको प्यूरिन इनहिबिटर दे सकते हैं। आपको पता है ना कि जो आपकी कीमोथेरेपी है, कीमोथेरेपी में प्यू, प्यूरिन इनहिबिटर होते हैं जो कि प्यूरिन को इनहिबिट कर देते हैं, ठीक है, प्यूरिन ही नहीं बनने देते। जब प्यूरिन नहीं बनता तो क्या होता है, उससे फिर आगे वो सेल ग्रो नहीं करते। तो इससे हम इसके इसमें हम दे सकते हैं एजोथियोप्रीन, एजाथियोप्रीन, एजा किधर गया, एजाथियोप्रीन, ठीक है, एजाथियोप्रीन, एजाथियोप्रीन, ठीक है, एजाथियोप्रीन दे सकते हैं। और इसमें हम क्या दे सकते हैं, एंटीबायोटिक दे सकते हैं। एंटीबायोटिक कौन सी दे सकते हैं, सिप्रोफ्लोक्सासिन, ठीक है, सिप्रोफ्लोक्सासिन दे सकते हैं, या फिर हम कौन सी दे सकते हैं, मेट्रोनिडाजोल। तो आपकी बुक ने ये सारा लिखा हुआ है, इसको आपने ध्यान से पढ़ लेना है। उसके बाद आप इसमें हम दे सकते हैं इन्फ्लिक्सीमाब दे सकते हैं या अडाली अडालीमुमाब दे सकते हैं। ये सारी वो हैं एंटीबॉडीज हैं, ठीक है, ये मतलब एंटीबॉडीज है जो हमने खुद बनाई हुई हैं और ये हमारी क्रोहन डिजीज के लिए Treatment के लिए यूज होती हैं। उसके बाद जो आपका दूसरा है उसमें एक ड्रग लिखी हुई है फाइव अमाइनो, ठीक है, फाइव अमाइनो सैलिसिलिक एसिड, इसको आपने रट्टा ही मारना है, five amino salicylic acid, five amino salicylic acid, ठीक है। तो जो फाइव अमाइनो सैलिसिलिक एसिड है, it is COX inhibitor, ये कॉक्स पाथवे को इनहिबिट करता है। ये क्या करता है, कॉक्स इनहिबिटर है। ये क्या करता है, कॉक्स इनहिबिटर करता है। और इससे क्या, इससे क्या होगा, इन्फ्लेमेशन आपकी कम हो जाएगी और क्या होगा, आपका पेशेंट ठीक हो जाएगा। तो अल्सरेटिव कोलाइटिस में आप क्या यूज कर सकते हो, five amino salicylic acid use कर सकते हो, या फिर सिक्स मरकेप्टोप्यूरिन, ठीक है, सिक्स मरकेप्टोप्यूरिन, जो सिक्स मरकेप्टोप्यूरिन है ये भी आपकी प्यूरिन इनहिबिटर है, मरकेप्टोप्यूरिन। तो ये सारी ड्रग्स आपको आपने रट्टा ही मारना है, बाकी इसमें कोई खास समझने वाली बात नहीं है। ये ये भी क्या करती है, प्यूरिन इनहिबिटर है, ये प्यूरिन को इनहिबिट करती है। तो जब प्यूरिन इनहिबिट होगा तो क्या होगा, इन्फ्लेमेशन कम हो जाएगी और क्या होगा, आपका पेशेंट ठीक हो जाएगा। इसके अलावा आप उसमें दे सकते हो इन्फ्लिक्सी इन्फ्लिक्सीमाब या उसकी कोलिसिस्टमी कर सकते हो, आप उसको कोलोन को ही उड़ा दोगे तो आ, जो आपका इन्फ्लिक्सीमाब है, it is a tumour necrotic alpha inhibitor, it is tumour necrotic alpha inhibitor, ये आपने याद रखना है। अच्छा, उसके बाद अब आपके मरीज को हो गई है डिजीज, लेकिन आप बाद में उसको देखना चाहते हैं, आप उसको मॉनिटर करना चाहते हैं, आप उसको क्या करना चाहते हैं, मॉनिटर करना चाहते हैं। तो डिजीज की एक्टिविटी को आप कैसे मॉनिटर करेंगे, डिजीज की एक्टिविटी को आप मॉनिटर करेंगे, आप उसके फीसिस में चेक करोगे, एक बायोमार्कर होता है उसको हम कहते हैं कैल प्रो कैल प्रोटेक्टिन, कैल प्रोटेक्टिन, ठीक है, कैल प्रोटेक्टिन।
कैल प्रोटेक्टिन एक बायोमार्कर है। ये क्या है, एक बायोमार्कर है, ठीक है, ये एक बायोमार्कर है, मतलब एक बायोमार्कर है और जो हमें फीसिस में मिलता है। तो ये फीसिस में होता है, जब भी इन्फ्लेमेशन होती है ना हमारे इंटेस्टाइन की, तो हमें एक फीसिस में बायोमार्कर मिलता है और इसको हम कहते हैं कैल प्रोटेक्टिन, कैल प्रोटेक्टिन। तो ये एक बायोमार्कर है जो कि किस में होता है, फीसिस में होता है। किस किन फीसिस में होता है, जिनमें इन्फ्लेमेशन होती है। तो अगर हमें इन्फ्लेमेशन हो जाए इंटेस्टाइन की तो इस इसमें हमें क्या मिलेगा, कैल प्रोटेक्टिन मिलेगा, ठीक है, क्या मिलेगा, कैल प्रोटेक्टिन मिलेगा, कैल प्रोटेक्टिन मिलेगा। उसके बाद बाकी इसने कुछ भी नहीं लिखा हुआ। देखिए ये जो कैल प्रोटेक्टिन है ये हमें बताता है, अगर हमें कैल प्रोटेक्टिन पॉजिटिव मिल रहा है तो इसका मतलब है कि इन्फ्लेमेटरी डिजीज है। इसका मतलब क्या है, इन्फ्लेमेटरी, इन्फ्लेमेटरी है, इन्फ्लेमेटरी डिजीज है, इन्फ्लेमेशन हुई पड़ी है। लेकिन अगर ये नेगेटिव मिलता है तो इसका मतलब क्या है कि it is irritable bowel syndrome. जो Irritable Bowel Syndrome होता है ये क्या होता है, ये मैं आपको दिखाता हूँ बुक से। तो मुझे पहले तो ये बताया ना कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, ये आपको समझ आ गया है, कोई मसला तो नहीं रह गया? फिर मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूँ, सर ये दोनों में पॉजिटिव होगा? नहीं नहीं, दोनों में कैसे जी दोनों में, उसमें जब भी इन्फ्लेमेशन होगी तो उन दोनों में ये पॉजिटिव होगा, अल्सरेटिव कोलाइटिस और क्रोहन डिजीज दोनों में पॉजिटिव होगा। जल्दी बताएं यार, मुझे ना सही बोला नहीं जा रहा, आज काफी दर्द कर रहा है गला, तो जल्दी से क्लास खत्म करते हैं पढ़ के इसको। चलें जी, तकरीबन सबको समझ आ गई है। अब हम जरा ना बुक पे चलते हैं, और बुक वाली मैंने आपको एक एक वर्ड करके बताया है ताकि आपको ये मोस्ट जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपको अच्छे तरीके से याद हो जाए। ठीक हो गया। तो ये जितनी बातें मैं, मैंने आपको बताई हैं, ये सारी एक एक लफ्ज आपकी बुक पे ये इसी तरह लिखा हुआ है, इसको आप अच्छे तरीके से कर लेना, इसमें I don't think कि आप कोई कसर रह गई है। ठीक है। उसके बाद एक डिजीज है, उसके बाद एक डिजीज है जिसको हम कहते हैं, जिसको हम कहते हैं Microscopic Colitis. ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, Microscopic Colitis. ठीक है, माइक्रोस्कोपिक जो कोलाइटिस है इसमें क्या होता है, it is inflammatory disease, इसमें भी इन्फ्लेमेशन होती है, किसकी, कोलोन की। ठीक है, तो it is inflammation, इसमें क्या होगी, इन्फ्लेमेशन होगी किसकी, कोलोन की। लेकिन, लेकिन इसमें क्या होगा, क्रोनिक वाटरी Diarrhea, बहुत लंबे अरसे से उसको क्या होगा, वाटरी Diarrhea होगा, बहुत लंबे अरसे से उसको क्या होगा, वाटरी Diarrhea होगा। Most common in older females, ये ज्यादातर बूढ़ी अम्मा में होती है। ठीक है, बूढ़े जो फीमेल्स हैं उनमें होती है। कोलोनिक म्यूकोजा अपेयर्स नॉर्मल, जो आपका म्यूकोजा होगा वो नॉर्मल अपेयर होगा। ठीक है, जो म्यूकोजा होगा वो नॉर्मल अपेयर होगा, लेकिन जब आप उसकी हिस्टोलॉजी कराओगे तो उसमें आपको क्या मिलेगा, lymphocytic infiltrates in lamina propria. Lamina propria में आपको क्या मिलेंगे, बहुत ज्यादा लिम्फोसाइट्स इनफिल्ट्रेट हुए हो, नजर आएंगे आपको। और इंट्रा एपिथेलियल लिम्फोसाइटोसिस और thickened sub epithelial collagen band. देखिए इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपने रीड करना है इसको। इसमें यह है कि आपका, आपको क्या मिलेंगे, लिम्फोसिटिक इनफिल्ट्रेट मिलेंगे। जो लेमिना प्रोप्रिया है इसमें आपको क्या मिलेंगे, लिम्फोसाइट्स इनफिल्ट्रेट धसे हुए होंगे। और इंट्रा एपिथेलियल जो एपिथेलियम के दरमियान आपको क्या मिलेंगे, बहुत ज्यादा लिम्फोसाइटोसिस मिलेगी, बहुत ज्यादा लिम्फोसाइट्स की तादाद मिलेगी।
और आपको एक थिक एंड सा बैंड मिलेगा, कोलेजन का आपको बैंड मिलेगा, कहाँ पे मिलेगा, एपिथेलियम के नीचे, ठीक है। एपिथेलियम के नीचे आपको मोटा सा कोलेजन बैंड मिलेगा, लिम्फोसाइटोसिस मिलेगी और आपको लिम्फोसिटिक इनफिल्ट्रेट मिलेंगे। किस में मिलेंगे, लैमिना प्रोप्रिया में, लैमिना प्रोप्रिया में। उसके बाद आपका आता है जी Irritable Bowel Syndrome. जो Irritable Bowel Syndrome है इसको हम जरा कर लेते हैं, लेकिन मेरा आप सबसे एक सवाल है, पहले तो मुझे ये ना ये बताएं, एक आपके पास पेशेंट आती है, आती है या आता है जो भी है, और वो क्या है, यंग है, ठीक है, उसकी उम्र बिल्कुल जवान है, अभी वो क्या है, यंग है, यंग एज है उसकी, और यंग <coughs> यंग एज है, और वो कहती है कि डॉक्टर साहब बहुत अरसे से ना Diarrhea है, ठीक है, यंग एज है और उसको बहुत अरसे से Diarrhea है, ठीक है, बहुत अरसे से क्या है उसको Diarrhea है, उसका उसको मोशन लूज मोशन रहते हैं उसको अक्सर, और उसका वेट भी बहुत कम हो गया, उसको उसका वेट भी बहुत ज्यादा कम हो गया, वेट लॉस हो गया, वेट लॉस, ठीक है, वेट लॉस है, Diarrhea है, यंग एज है उसकी, और उसमें क्या है रिकरेंट, उसमें और क्या है, रिकरेंट एल, यार ये पेंसिल को क्या मसला है आज, रिकरेंट आर एल क्यू, ठीक है, आर एल क्यू का मतलब क्या आता है, right lower quadrant, right lower quadrant मतलब जहां पे उसका अपेंडिक्स है ना, अपेंडिक्स में उसको अपेंडिक्स वाली जगह पे बहुत ज्यादा पेन होती है, ठीक है। तो अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए एक आपके पास मरीज आई है, एक फीमेल है <clears throat> और वो यंग है, ठीक है, वो काफी मतलब जवान ही है अभी, और उसको Diarrhea है बहुत लंबे अरसे से, उसका वजन भी काफी ज्यादा कम हो चुका है, और उसको बार बार उसको बार बार पेन होती है। कहाँ पे पेन होती है, जो उसका राइट लोअर क्वाड्रेंट है एब्डोमेन का, राइट लोअर क्वाड्रेंट में उसको क्या होती है, पेन होती है। तो आपका डायग्नोसिस क्या होगा, what will be your diagnosis, आपका डायग्नोसिस क्या होगा बताएं जरा। जी डॉक्टर काशिफ एक्सीलेंट, शाबाश, आपने सही बता दिया बिल्कुल, बाकी भी जरा बताने की जहमत करें। इसमें आपका डायग्नोस क्या होगा जल्दी बता दें। देखें मैं आपको बताता हूं, टर्मिनल इलियम आपका कहाँ पे होगा, जो टर्मिनल इलियम है किस लोकेशन पे होगा। डॉक्टर लाइबा ने भी माशाल्लाह सही बता दिया, सिर्फ दो स्टूडेंट ने सही बताया। टर्मिनल इलियम आपका कहाँ पे होगा, सोचें जरा, टर्मिनल इलियम किस क्वाड्रेंट में होगा, जो टर्मिनल इलियम है वो किस क्वाड्रेंट में होगा, नहीं पता यार, इतने सारे नूरे क्यों बन गए हैं, मतलब इतनी कोई मैंने बड़ी बात तो नहीं पूछ ली। देखें मेरी बात सुने, जो आपका टर्मिनल इलियम होता है ना वो राइट लोअर क्वाड्रेंट में होता है। तो जो आपका क्रोहन डिजीज है, क्रोहन डिजीज किसको इन्वॉल्व करता है, क्रोहन डिजीज आपकी इन्वॉल्व करता है टर्मिनल इलियम को, ठीक है। जो क्रोहन डिजीज है, क्रोहन डिजीज किसको इन्वॉल्व करता है, टर्मिनल इलियम को। तो क्रोहन डिजीज इस इस पेशेंट को क्या है, क्रोहन डिजीज है। क्रोहन डिजीज मैंने आपको बताया भी है कि जो क्रोहन डिजीज है ये मोस्टली यंग फीमेल्स को, फीमेल कह रहा हूँ, यंग लोगों को इन्वॉल्व करता है। इसमें Diarrhea होता है, वेट लॉस होता है, और मोस्टली जो पेशेंट होगा वो आपको कंप्लेन करेगा राइट लोअर क्वाड्रेंट में, ठीक है, उसको पेन होगी राइट लोअर क्वाड्रेंट में, जो उसका राइट लोअर क्वाड्रेंट है वहां पे उसको क्या होगी, पेन होगी।
ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसको आपने कर लेना है। अच्छा, उसके बाद आता है जी आपका IBS, irritable bowel syndrome. ये ये एक समथिंग एल्स है, ठीक है, मतलब ये एक अलग चीज है उससे आईबीडी से। आईबीडी एक और चीज है और आपका आईबीएस एक और चीज है, तो इन दोनों को काइंडली मिक्स नहीं कर देना। जो आईबी, ये जो आपका Irritable Bowel Syndrome है, इसमें क्या होगा, जो मरीज होगा वो आपको कहेगा डॉक्टर साहब बहुत ज्यादा पेन होती है, ठीक है, बार बार क्या होती है, पेट में दर्द होता है, बार बार क्या होता है, रिकरेंट अब्डोमिनल पेन है, और जब मुझे दर्द होता है, जब मुझे दर्द होता है तो मुझ-, जब मैं डेफिकेट करता हूँ या करती हूँ, देखें इसकी ना आप क्वेश्चन समझें कि आपको क्वेश्चन किस तरह आएगा। मरीज आपको कहेगा कि डॉक्टर साहब मुझे ना पेन होता है, पेट में बहुत ज्यादा दर्द होता है, लेकिन जब मैं वॉशरूम यूज कर लेती हूँ या कर लेता हूँ तो पे-, पेन कम हो जाता है। जब मैं वॉशरूम यूज कर लेती हूँ या कर लेता हूँ तो पेन कम हो जाता है। मतलब कि जो आपका रिकरेंट एब्डोमिनल पेन है, it is related to defecation, it is related to defecation. जब मैं डेफिकेट करता हूं तो पेन ठीक हो जाता है। या फिर, या फिर जब, अ, मे-, मेरे पेट में, अ, दर्द उठता है या मेरे पेट में मरोड़ से उठते हैं और मुझे बार बार वॉशरूम आता है, स्टूल फ्रिक्वेंसी में चेंज आ जाता है। जब मेरे पेट में दर्द होता है तो स्टूल फ्रिक्वेंसी में चेंज आ जाता है। कभी कभी ऐसा होता है कि दर्द होता है तो बहुत ज्यादा मैं वॉशरूम जाता हूँ, कभी ऐसा होता है कि मुझे कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, मैं वॉशरूम जाता ही नहीं हूँ। तो इससे it is related to defecation. या फिर पेन हो और उसके साथ आपकी स्टूल फ्रिक्वेंसी चेंज हो जाए, या फिर, या फिर क्या हो कि आपको बार बार पेट में दर्द हो, पेट में दर्द हो और आपकी, अ, जो स्टूल की कंसिस्टेंसी है, स्टूल की कंसिस्टेंसी मतलब कि आपका स्टूल कभी थिक आ रहा है, ठीक है, स्टूल कभी क्या आ रहा है, थिक आ रहा है, और कभी आ रहा है थिन, मतलब कभी Diarrhea है और कभी क्या है, कॉन्स्टिपेशन है। तो आपको पेन हो रहा है दर, अ, पे, उसमें पेट में, और, अ, कभी स्टूल थिक है और कभी थिन है, या फिर, अ, जब मैं, अ, वॉशरूम यूज करता हूँ या करती हूँ तो ठीक हो जाता है। तो जो आप मरीज है, ये, ये किसका क्राइटेरिया है, ये क्राइटेरिया आपका irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome का आप डायग्नोज कैसे बनाओगे, देखो उसमें आप कहोगे कि अच्छा मरीज को बार बार पेट में दर्द होता है तो एक क्राइट उसका ये पूरा है, लेकिन इसके साथ उस ये जो हमने तीन, अ, लिखे हैं ना, ये वाले तीन, ठीक है, इन तीनों में से ए, दो आपके लाजमी होने चाहिए, दो या दो से ज्यादा आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स लाजमी होनी चाहिए। जो रिकरेंट एब्डोमिनल पेन है, या तो ये रिलेटेड हो डेफिकेशन से, या तो ये रिलेटेड हो स्टूल फ्रीक्वेंसी से, या तो ये रिलेटेड हो कंसिस्टेंसी ऑफ स्टूल से, तो फिर हम इसको कहेंगे कि it is the patient of irritable bowel syndrome. दूसरी बात, जब आप इसका डायग्नोसिस बनाओगे तो ये कम से कम तीन दिन रहना चाहिए, ये कम से कम क्या रहना चाहिए, तीन दिन रहना ही चाहिए। ये जो आपका, ये जो आपका, अ, मरी-, मरीज है, इसको तीन दिन पेन होना चाहिए एक महीने में, three days in one month, Three days in one month, एक महीने में आपको इसको तीन तीन दिन पेन पेन होना चाहिए और कंसेक्टिवली तीन महीने होना चाहिए। जिस तरह हमने उसका बनाया था ना क्रोनिक ब्रोंकाइटिस का जिस तरह होता है, उसी तरह ये भी इसका डायग्नोसिस होता है कि अब महीने एक महीने के अंदर तीन दिन होना चाहिए। अगर एक मरीज है और उसको एक महीने के अंदर तीन दिन पेन रहता है, तीन दिन उसके पेट में दर्द रहता है और तीन महीने रहता है, तो उसको हम इसको हम कहेंगे कि it is irritable bowel syndrome. इसको हम फिर कहेंगे Irritable Bowel Syndrome. ठीक हो गया। अच्छा, इसमें आपको ना सबसे जो अहम बात है वो ये है कि इसमें कोई स्ट्रक्चरल अबनॉर्मेलिटी नहीं आती। इसमें क्या होगा, इसमें कोई भी स्ट्रक्चरल अबनॉर्मेलिटी नहीं आएगी, स्ट्रक्चर नहीं खराब होगा, स्ट्रक्चर बिल, बिल्कुल भी खराब नहीं होगा। और it is most common in middle aged women, जो मिडिल एजेड की खतून होती है उनमें ये क्या है, कॉमन है। और इसके क्रोनिक सिम्टम्स में भी Diarrhea, हाँ इसमें क्रोनिक सिम्टम क्या आ सकती है कि या तो उसमें कॉन्स्टिपेशन बहुत ज्यादा होगी या उसमें Diarrhea बहुत ज्यादा होगा। और इसकी जो पैथ physiology है इसकी बहुत ज्यादा मल्टी फैसेटेड है। मल्टी फैसेटेड का मतलब क्या है कि इसके बहुत ज्यादा रीजन है। तो इसकी पैथ physiology की मल्टी फैसेटेड है और it may be associated with fibromyalgia and mood disorder. ठीक है, फाइब्रोमायल्जिया क्या होता है इसको हम नर्वस सिस्टम में पढ़ेंगे, तो mood disorder, depression and anxiety के साथ इसका ताल्लुक हो सकता है, या फिर फाइब्रोमायल्जिया। और इसमें आपने जो Treatment इसका कैसे करना है, आपने उसको Treatment देना है लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, आपने उसको कहना है कि आप एक्सरसाइज वगैरह करें। और मैं आपको एक चीज बता दूं, अगर आपके इर्द गिर्द कोई बड़ा क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन का मरीज है ना, अगर आपके इर्द गिर्द कोई कब्ज का मरीज है, उसको अक्सर कब्ज रहती है, तो मेरे कहने पे ना आप उसको एक्सरसाइज रिकमेंड करके देखना। आप उसको कहना कि आपने ना सुबह उठ के ना वॉक किया करनी है, या आपने उसको एक्सरसाइज पे लगा देना है। तो मैं आपको कहता हूँ कि अगर वो एक्सरसाइज करना शुरू कर देगा ना, तो एक्सरसाइज से उसकी गट की मोटिलिटी अच्छी हो जाएगी, क्योंकि जो एक्सरसाइज होती है हमारी गट की मोटिलिटी को अच्छी करती है। तो जो कब्ज होती है, कब्ज का बहुत अच्छा इलाज ये है कि आप एक एक्सरसाइज स्टार्ट कर दें, आप जिम स्टार्ट कर दें, आप दौड़ना शुरू कर दें, तो आपकी कब्ज ठीक हो जाएगी। ठीक है, तो ये भी जो Irritable Bowel Syndrome होता है, इसमें भी आपने डाइटरी चेंजेस करनी है और लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करनी है। तो एक दफा मैं इसको एंड करता हूँ।